नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
राज्यपाल ने Ranchi और सीएम ने dumka में फहराया ध्वज। गणतंत्र दिवस के अवसर पर राज्यपाल रमेश बैस ने गुरुवार को मोराबादी मैदान और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने dumka के पुलिस लाइन मैदान में झंडा फहराया। अपने अभिभाषण में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि हमने संकल्प लिए थे कि किए गए वादों को पूरा करेंगे। इसी कड़ी में पुरानी पेंशन योजना को एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस से लागू किया गया। वहीं उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति परिभाषित करने के साथ अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग के लिए प्रतिशत बढ़ाने का विधेयक पारित किया गया। उन्होंने कहा है कि संविधान की मूल भावना के अनुरूप गरीबों, पिछड़ों, दलितों और अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए विशेष प्रयास किया जा रहा है। हरा राशन कार्ड, बिरसा हरित ग्राम योजना, वीर शहीद पोटोहो खेल विकास योजना, फूलो झानो आशीर्वाद अभियान, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, सोना सोबरम धोती साड़ी वितरण योजना, छात्रवृत्ति योजना और सरोजन पेंशन योजनाएं शुरू की गई है। वहीं राज्यपाल रमेश बैस ने मोराबादी मैदान पहुंचने से पहले दीपाटोली स्थित Jharkhand युद्ध स्मारक पहुंचे, जहां उन्होंने माल्यार्पण कर वीर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमोत्तर भारत में एक बार फिर अट्ठाईस जनवरी से एक पश्चिमी विक्षोभ दस्तक देने वाला है। इसकी वजह से पश्चिमोत्तर में स्थित राज्यों का मौसम करवट लेगा। Jharkhand भी इससे अछूता नहीं रहेगा। मौसम विभाग की ओर से यह जानकारी दी गई है। इससे पहले Ranchi में अधिकतम तापमान दो पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस गिर गया है। हालांकि न्यूनतम तापमान में एक पॉइंट नौ डिग्री की वृद्धि दर्ज की गई। बता दें, मौसम केंद्र Ranchi ने बृहस्पतिवार को बताया है कि Jharkhand में अगले दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। इसके बाद फिर धीरे धीरे पारा चढ़ेगा। पिछले चौबीस घंटे के दौरान जमशेदपुर का उच्चतम तापमान सबसे ज़्यादा बत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि न्यूनतम तापमान खूंटी में बारह पॉइंट चार डिग्री रिकॉर्ड हुआ है। आमरण अनशन कर रहे स्वास्थ्य अनुबंध कर्मियों की तबीयत बिगड़ी। Jharkhand अनुबंधित पारा चिकित्सा कर्मी संघ और Jharkhand राज्य N R H M A N M G N M संघ के बैनर तले आंदोलन कर रहे कई स्वास्थ्य अनुबंध कर्मियों की तबीयत बिगड़ गई है। इनमें से एक को जबरन रिम्स में भर्ती कराया गया। उसकी हालत बेहद गंभीर है। बीमार लोगों की जांच के लिए पहुंची टीम ने महिला चिकित्सा कर्मी से आग्रह किया कि वह अस्पताल चले, क्योंकि उनकी स्थिति बहुत खराब है, लेकिन वह अड़ गई और कहा कि अस्पताल नहीं जाएंगे। काफ़ी जद्दोजहद के बाद महिला स्वास्थ्य अनुबंध कर्मियों को महिला पुलिस की मदद से जबरन उठाकर अस्पताल ले जाया गया। इससे पहले डॉक्टर ने महिला चिकित्सा कर्मी को समझाने की भरपूर कोशिश की। बाबा बैद्यनाथ को चढ़ा तिलक। बसंत पंचमी के अवसर पर बाबा बैद्यनाथ को मंदिर स्टेट की ओर से तिलक चढ़ाया गया। गुरुवार को तिलक चढ़ाने के साथ ही मिथिलांचल में होली शुरू हो गई है। वहीं आसपास ठहरे मिथिलांचल वासी एक दूसरे को गुलाल लगाकर तिलक पूजा की बधाई देते हुए भजन कीर्तन में फांक के गीत गाकर झूमते नजर आए।
बता दें, बाबा मंदिर के लक्ष्मी नारायण मंदिर के बरामदे पर सरदार पंडा श्री श्री गुलाब नंद ओझा की मौजूदगी में पुजारी प्रमोद सिंगारी ने बाबा बैद्यनाथ का तिलक पूजा किया। इस पूजा में आचार्य के तौर पर मंदिर स्टेट पुरोहित श्रीनाथ पंडित एवं उपचारक भक्तिनाथ फलहारी मौजूद रहे। पलामू में स्कॉर्पियो ड्राइवर सहित पांच लोगों की मौत। पलामू जिला अंतर्गत छतरपुर नौडीहा बाजार डुमरिया पथ के विष्णुपुर मोड़ के पास खेत में बैठे पांच युवकों को स्कॉर्पियो ने रौंद दिया है। इस हादसे में चार युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं तेज रफ्तार स्कॉर्पियो के पलटने से ड्राइवर की भी मौत हो गई है। एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। हादसे की जानकारी मिलते ही स्थानीय लोग घटनास्थल की ओर गए। इसी बीच पुलिस भी मौके पर पहुंची। पुलिस ने इस हादसे में मृत पांचों के शव को कब्जे में ले लिया है। वहीं गंभीर रूप से घायल एक युवक को इलाज के लिए अस्पताल भेजा है। मृतक के परिजनों ने बताया है कि सभी युवक अपने मित्र का जन्मदिन मनाकर विष्णुपुर मोड़ पहुंचे। मोड़ के समीप खेत में बैठकर सभी युवक आपस में बातचीत कर रहे थे। पश्चिमी सिंहभूम के जंगल में छिपा है एक करोड़ का इनामी मिसिर बेसरा। पश्चिमी सिंहभूम के टोटो स्थित तुम्बाहाका और कोर इलाकों में एक करोड़ का इनामी नक्सली मिसिर बेसरा के मौजूद रहने की जानकारी पुलिस को है। इसको लेकर पुलिस इन क्षेत्रों में लगातार सर्च ऑपरेशन चला रही है। पुलिस सूत्रों की माने तो सुरक्षा बल लगातार जंगल की ओर बढ़ रहे हैं। यही कारण है कि नक्सली आईडी ब्लास्ट कर सुरक्षा बलों को निशाना बना रहे हैं। पुलिस सूत्रों के मुताबिक एक करोड़ का इनामी नक्सली मिसिर बेसरा करीब एक हजार नक्सलियों के साथ इन जंगलों में छिपा है। नक्सलियों के खिलाफ सुरक्षा बलों के चल रहे अभियान को देखते हुए नक्सली आईडी ब्लास्ट कर सुरक्षा बलों को निशाना बना रहे हैं। पिछले दो तीन माह में टोटो और कोर एरिया में पंद्रह से ज़्यादा आईडी ब्लास्ट हुए हैं। सूत्रों के अनुसार कोल्हान वन क्षेत्र के घने जंगल में नक्सलियों के बिछाए आईडी की चपेट में एक बच्चा समेत हाथी भी आ चुका है। cm Hemant ने स्वतंत्रता सेनानियों की आश्रितों को किया सम्मानित। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर पुलिस लाइन dumka में आयोजित समारोह में तीन स्वतंत्रता सेनानियों के आश्रितों के पत्नियों को सम्मानित किया। इस मौके पर उन्होंने गणतंत्र दिवस परेड में हिस्सा लेने वाली एस एस बी पैंतीस बटालियन और झांकियों में सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की झांकी को प्रथम पुरस्कार से नवाजा। इसके अलावा बेहतर कार्य करने वाले पदाधिकारियों और कर्मियों को भी सम्मानित किया गया। cm Hemant सोरेन ने स्वतंत्रता सेनानी स्वर्गीय धनेश्वर मंडल की आश्रित पत्नी चंद्रावती देवी एवं स्वर्गीय पतरू राय की आश्रित पत्नी पर्वतिया देवी, वहीं दशरथ राय की आश्रित पत्नी सरोतिया देवी को सम्मानित किया।
बोकारो में मेडिकल कॉलेज को लेकर बोले शिक्षा मंत्री। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने बोकारो के सेक्टर बारह स्थित पुलिस लाइन मैदान में झंडोत्तोलन किया। इस दौरान उन्होंने परेड का निरीक्षण किया और मार्च पास्ट की सलामी ली। उन्होंने बोकारो के लोगों को आश्वस्त किया है कि अपनी मांग जल्द पूरी होगी। बोकारो में जल्द एक मेडिकल कॉलेज खुलेगा। वे मुख्यमंत्री के समक्ष ये बात रखेंगे। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने राजधानी Ranchi के मोराबादी व सीएम Hemant सोरेन ने उप राजधानी dumka में तिरंगा फहराया। गणतंत्र दिवस पर Jharkhand ने निकाली बैद्यनाथ धाम की सुंदर झांकी। गणतंत्र दिवस के मौके पर कर्तव्य पथ पर विभिन्न राज्यों की झांकियां निकली, जिसने दर्शकों का मनमोह लिया है। इसी क्रम में Jharkhand की ओर से देवघर स्थित प्रसिद्ध बैद्यनाथ मंदिर की झांकी निकाली गई। Jharkhand की झांकी में सबसे आगे भगवान बिरसा मुंडा को दर्शाया गया, जिनके साथ लोक कलाकार साथ साथ चलते नजर आए। लोक कलाकार वाद्य यंत्र के साथ नजर आए। उसके बाद बैद्यनाथ मंदिर की झांकी निकली। Jharkhand की झांकी की खूब तारीफ हुई है। बता दें कि देवघर में स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर विश्व का एकमात्र शिवालय है, जहां पर शिव और शक्ति एक साथ विराजमान है। यही कारण है कि इसे शक्तिपीठ और हृदयपीठ भी कहते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार देवघर में ही माता सती का हृदय कटकर गिरा था, इसलिए इसे हृदयपीठ भी कहते हैं। Jharkhand के बाईस पुलिस पदाधिकारियों को पदक। गणतंत्र दिवस के मौके पर Jharkhand पुलिस के बाईस पुलिस पदाधिकारी जवानों को पदक दिया गया। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस बाबत अधिसूचना जारी कर दी है। जारी अधिसूचना के अनुसार Jharkhand पुलिस ने नौ पुलिस अधिकारी जवानों को पुलिस वीरता पदक, एक को विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक व बारह को सराहनीय सेवा के लिए पुलिस पदक दिया जा रहा है। सालखन ने पांच राज्यों में आंदोलन की दी चेतावनी। पुरुलिया में बुधवार को प्रेस वार्ता करते हुए पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने आदिवासी हित में रेल व सड़क जाम आंदोलन की चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि उनकी मांगें नहीं मानी गई तो पांच राज्यों में चक्का जाम आंदोलन चलाया जाएगा। सालखन मुर्मू ने कहा है कि Jharkhand के पारसनाथ पहाड़ आदिवासियों के ईश्वर मरांग बुरु वास करते हैं, जिसे जैन धर्मावलंबियों ने हड़प लिया है। Hemant सरकार ने पाँच जनवरी को भारत सरकार को भेजे पत्र के द्वारा इसे जैनियों को सौंपने का काम किया। उन्होंने कहा है कि इस मामले पर आदिवासियों के पक्ष को मुख्यमंत्री ने बिल्कुल दरकिनार कर दिया है। दुनिया भारत के आदिवासियों के साथ बड़ा धोखा किया है। यह आदिवासियों के लिए अयोध्या के राम मंदिर से कम महत्वपूर्ण नहीं है। मरांग बुरु की रक्षा आदिवासी अस्तित्व, पहचान और हिस्सेदारी की रक्षा है। रामगढ़ में बीजेपी को भरोसा। Jharkhand की रामगढ़ विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव के लिए सत्ताईस फरवरी को वोटिंग होगी। वहीं दो मार्च को परिणाम आएगा। अभी तक उम्मीदवारों का ऐलान नहीं हुआ है। Jharkhand में यूपीए महागठबंधन की सरकार है, इसलिए निर्विवाद ढंग से यहां यूपीए का प्रत्याशी होगा। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे पहले ही इसका ऐलान कर चुके हैं। चूँकि मांडर उपचुनाव के समय ही आजसू पार्टी बीजेपी के साथ आ गई थी, इसलिए यहाँ एनडीए का प्रत्याशी होगा। यहाँ भी प्रत्याशी आजसू पार्टी की ओर से होगा, ये लगभग तय है।
अड़तालीस जवानों की हत्या के जिम्मेदार नक्सली नवीन यादव का आत्मसमर्पण। गणतंत्र दिवस के मौके पर Jharkhand में सुरक्षा बलों को नक्सलवाद के खिलाफ एक और बड़ी कामयाबी मिली है। पंद्रह लाख के इनामी हार्डकोर नक्सली नवीन यादव ने आत्मसमर्पण कर दिया है। पुलिस को करीब डेढ़ दशक से उसकी तलाश थी। पिछले साल उसके Jharkhand और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित उग्रवादी पनाहगाह बुढ़ा पहाड़ में सक्रिय होने की सूचना थी। हालांकि सुरक्षा बलों की कार्रवाई के कारण फरार हो गया था। दो दर्जन से भी ज़्यादा जवानों की शहादत के लिए जिम्मेदार नवीन यादव का आत्मसमर्पण सुरक्षा बलों के लिए बड़ी कामयाबी है। Jharkhand के डॉक्टर जानुम सिंह सोय को पद्मश्री हो भाषा के लिए किया है काम। वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए पद्म पुरस्कारों का ऐलान बुधवार को किया गया। इस बार एक सौ छह हस्तियों को सम्मानित किया गया है। इसमें Jharkhand के भाषाविद जानुम सिंह सोय को पद्मश्री मिला है। वे हो भाषा के विकास के लिए काम कर रहे हैं। वे कोल्हान विश्वविद्यालय से सेवानिवृत्त हैं। गौरतलब है कि डॉक्टर जानुम सिंह सोय पिछले चार दशक से भाषा के संरक्षण और प्रचार प्रसार में जुटे हैं। उन्होंने हो जनजाति के संस्कृति और जीवन शैली पर छह पुस्तकें भी लिखी है। बता दें कि कोल्हान विश्वविद्यालय से सेवानिवृत्त डॉक्टर जानुम सिंह सोय लंबे समय तक हो भाषा को पीजी के पाठ्यक्रम में शामिल कराने की कोशिश में लगे रहे। स्पीकर ने लौटाया Hemant सरकार का उत्पाद विधेयक। Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने Jharkhand उत्पाद विधेयक दो हज़ार बाईस पर बड़ा फैसला लेते हुए बुधवार को इसे सरकार को लौटा दिया। शीतकालीन सत्र के दौरान सदन में पेश करने के लिए सरकार ने विधानसभा सचिवालय को यह विधेयक भेजा था, लेकिन अध्यक्ष ने इसे पटल पर रखने की अनुमति नहीं दी। विधेयक के विभिन्न प्रावधानों पर आपत्ति के साथ राज्यपाल रमेश बैस ने बीते नवंबर में सरकार को लौटा दिया था। धन्यवाद।